नमस्कार, मैं राजेश कुमार और आप देख रहे हैं KalmiTech. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं डॉक्टर CV RAMAN UNIVERSITY में हम migration certificate के लिए हम कैसे ले सकते हैं और उसका फॉर्म को हम कैसे भर सकते हैं। migration certificate के लिए क्या-क्या चीज़ें डॉक्यूमेंट आपको चाहिए, क्या-क्या कैसे भरना है, क्या-क्या वहाँ पे डॉक्यूमेंट लगता है, क्या प्रोसेस होता है, इसके बारे में इस आज का ये वीडियो है। तो चलिए वीडियो को देखते हैं लास्ट तक, तभी आप लोगों को समझ में आएगा। तो चलिए वीडियो को देखते हैं और उससे पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए, क्योंकि इस वीडियो में आपके इसी तरह के रिलेटेड वीडियो आप इस चैनल पे मिलते रहते हैं। तो चलिए वीडियो को देखते हैं लास्ट तक।
तो दोस्तों, आप डॉक्टर CV RAMAN UNIVERSITY में डॉक्टर CV RAMAN विश्वविद्यालय करगी कोटा बिलासपुर छत्तीसगढ़ में आप ये migration certificate आप लेना चाहते हो तो ये इस प्रकार का आप ये फॉर्म्स रहता है, इसको आपको फिलअप करना रहता है। आप देख लीजिए, अगर हो सके तो इसका आप प्रिंट आउट निकाल लीजिए और प्रिंट आउट करके यहाँ पे अपना नाम ये आप देख सकते हो, या फिर अपना आप खुद कॉपी में लिख के ये चीज़ें कर सकते हो। मैं रिकमेंड करूँगा कि आप इसको फ़ोटो कॉपी कर लें। और यहाँ पे आपको जो माइग्रेशन लेना है तो आपका आवेदक का नाम, आपका राकेश कुमार जो नाम है, पिता का नाम, माता का नाम, परीक्षा केंद्र का नाम, अंतिम परीक्षा का नाम, अनुक्रमांक क्या है, नामांकन क्रमांक और अंतिम परीक्षा वर्ष यानी कब आपने दिलाया था, विद्यालय आपने विश्वविद्यालय छोड़ने का कारण क्या था उसका यहाँ पे आपको बताना है। पत्र व्यवहार का यहाँ पे आपका पत्र व्यवहार के लिए आपको एड्रेस आपको बताना है, ईमेल एड्रेस, जो भी ईमेल, आपका एड्रेस, आपका मोबाइल नंबर, यहाँ पे पूरा सब चीज़ यहाँ पे डालना है। आपका आपका गांव का, विलेज का, सिटी का जो पिन कोड है उसको यहाँ पे देना है और यहाँ पे आपको साइन करना है। ठीक है, यहाँ पे आप दिनांक डालेंगे। ठीक है, और यहाँ पे जो चीज़ें हैं चिन्हांकित कर संलग्न करें। यहाँ पे ढाई सौ का बैंक ड्राफ्ट जो कि डॉक्टर CV RAMAN को, डॉक्टर CV RAMAN बिलासपुर, ठीक है, क्रमांक दिनांक संलग्न है। तो यहाँ पे ये आपको बैंक ड्राफ्ट करना होगा ढाई सौ रुपये। ठीक है, विश्वविद्यालय से उत्तीर्ण समस्त सेमेस्टर अंक सूची छाया संलग्न करनी होगी, यानी कि आपको जो सेमेस्टर या जो अंक सूची है उसको यहाँ पे छाया प्रति आपको यहाँ पे देना है और आपका पहचान पत्र, आधार कार्ड या मतदाता परिचय पत्र आपको यहाँ पे संलग्न करना होगा। यहाँ पे बैंक ड्राफ्ट करना होगा ढाई सौ रुपये डॉक्टर CV RAMAN बिलासपुर को। ठीक है, उसके बाद अपना माइग्रेशन आप ले सकते हो। यहाँ पे अप्लाई करना है तो भाई इसके लिए ऑनलाइन तो अभी पोर्टल खुला नहीं है, तो आपको डायरेक्टली यूनिवर्सिटी जाना पड़ेगा और वहाँ पे आप ये चीज़ें आप कर सकते हो। ठीक है, तो I hope थोड़ा बहुत वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।